एपिसोड की शुरुआत होती है और हम देखते हैं नॉयर के स्टार्ट या मटेरियल शॉप में, जहां पे इनका उद्घाटन अब कुछ ही देर में होने वाला है। यहाँ पे इसकी मदद करने के लिए लोला आ चुकी होती है, साथ ही साथ लूना भी यहाँ पे होती है। नॉयर लोला को शुक्रिया करता है उसकी मदद करने के लिए, पर लोला कहती है ऐसी कोई बात नहीं। जिसके बाद लूना कहती है हमें और भी काम है, मेरे हिसाब से हमें चले जाना चाहिए। पर इससे पहले ये लोग जाते हैं, यहाँ पे एमा आ जाती है और वो पूछती है आखिरकार ये दोनों यहाँ पे क्या कर रहे हैं। नॉयर कहता है वो यहाँ पे मेरी मदद करने के लिए आए थे। तभी यहाँ पे एमा की नज़र एक जार पे पड़ती है जो कि खाने वाली चीज़ होती है। नॉयर कहता है तुम इस चीज़ को खा सकती हो, ये काफ़ी अच्छा है। जिसके बाद ये तीनों लड़के इस चीज़ को खाती है, ये काफ़ी डिलीशियस होता है, ये चीज़ की काफ़ी तारीफ करती है। पर इनमें से किसी को भी नहीं पता होता है नॉयर ये चीज़ दरअसल एक स्लाइम को मार के लाया होता है जिसे ये चाव से खा रही होती है। जिसके बाद एमा इससे पूछती है आखिरकार तुमने अपने शॉप का नाम क्या चुना है। तो नॉयर बताता है दरअसल इनके पास अलग अलग नाम थे पर ये तय नहीं कर पा रहे थे ये शॉप का नाम क्या रखे। जिसके बाद ये लोग आखिर में टाइगर सन के नाम के साथ गए जो कि होता है स्टार एंड रेरिटी। कुछ ही देर में नॉयर के पेरेंट्स यहाँ पे आ जाते हैं जो कि कहते हैं कि शॉप के खोलने का समय हो चुका है। जिसके बाद ये लोग काउंटिंग गिनना शुरू कर देते हैं और कुछ ही देर बाद इनकी जो शॉप की ओपनिंग है वो हो जाती है। और नॉयर कहता है स्टार एंड रेरिटीज की ऑफिशियल ओपनिंग अब हो चुकी है। जिसके बाद हम देखते हैं कुछ देर बाद यहाँ पे काफी सारे लोग आ जाते हैं और अलग अलग चीजें खरीदने लग जाते हैं, जिसे देख के नॉयर के फादर की आंखों से आंसू आने लग जाते हैं। ये खुशी के आंसू होते हैं। वहीं पे हमें बाहर दिखाया जाता है टाइगर सन को, जो कि बच्चों को कहता है अगर तुमने अंदर से कुछ खरीदा तो मैं तुम्हारे साथ खेलूंगा और तुम्हें झूला भी झुलाऊंगा। यहाँ पे नॉयर के फादर उसका शुक्रिया करते हैं इतना कुछ करने के लिए। वही नॉयर सोचने लग जाता है कि वो तो गरीब खानदान के नोबल का एक बेटा था जिसकी जॉब चली गई थी, पर जब ये अपने मास्टर ओलिविया से मिला इसने काफी सारी चीजें की। इसने टाइगर सन जैसा एक दोस्त बनाया, साथ ही साथ एक फेमस नोबल ने इसका शुक्रिया किया और इतनी सारी चीजें करने के बाद फाइनली इन्होंने अपने सपनों का शॉप खोल लिया जहां पे ये मटेरियल बेच के काफी सारे पैसे कमा सकते हैं। इस वजह से ये ओलिविया का शुक्रिया करने के लिए यहाँ पे आ जाता है। ओलिविया कहते तुम काफी खुश लग रहे हो। ये कहता है कि हाँ, आज तक आपने मेरे लिए जितना भी कुछ किया है उसके लिए मैं आपका शुक्रिया करने के लिए आया हूँ और शुक्रिया के तौर पर मैं आपको इन चीन से आजाद करने वाला हूँ। ओलिविया कहती है ऐसे करने की कोई जरूरत नहीं है, पर यह कहता है कि नहीं, मुझे प्रॉपरली आपको शुक्रिया करने दीजिए। पर ओलिविया इसे समझाती है मुझे पता है तुम मुझे आज़ाद करना चाहते हो, पर मैं नहीं चाहती कि मुझे आज़ाद करने के चक्कर में तुम्हें कुछ हो जाए, और ये इस चीज़ को करने से इसे मना कर देती है। पर नॉयर अपनी मास्टर के चेहरे पे स्माइल देखना चाहता था, इसी वजह से वो अपने ग्रेट सेज से पूछता है कि आखिरकार वो ओलिविया को कैसे आज़ाद करा सकता है। तो ग्रेट सेज इसे बोलता है ओलिविया को आज़ाद कराने के लिए इसे फिफ्टींथ फ्लोर में जाना पड़ेगा, और नॉयर ऐसे ही करता है, वो फोर्टीन्थ फ्लोर तक आ जाता है। जिसके बाद उसे दो रास्ते देखते हैं, एक वो अकेले जा सकता है और दूसरा वो अपने पार्टनर के साथ जा सकता है। पर इसमें ये भी लिखा होता है जो पहला वाला रास्ता है वो दूसरे वाले से काफी ज्यादा डिफिकल्ट होता है, पर नॉयर फैसला कर लेता है वो पहले वाले रास्ते से जाएगा क्योंकि क्या पता दूसरे वाले रास्ते में इसे ज्यादा तकलीफ आए। पर पहले वाले रास्ते में चलने के बाद इसके सामने काफी नुकीली चट्टानें आ जाती है। यहाँ पे लिखा होता है कि बिना स्किल के इसे इस लेवल को पार करना पड़ेगा, वरना ये मारा जाएगा। इस वजह से ये वापस आ जाता है और एमा को सारी बातें बता देता है कि कैसी ये ताकतवर बना और कैसी ओलिविया से मिला। नॉयर की सारी बातें सुनने के बाद एमा इसके साथ जाने के लिए राजी हो जाती है और ये लोग हिडन डंजन के सामने आ जाते हैं। नॉयर वही वर्ड बोलता है जिससे हिडन डंजन के अंदर जा सकता है। ये दोनों फिर फोर्टीन वाले फ्लोर में आके सेकंड वाले रास्ते को चुनते हैं क्योंकि ये थोड़ा इजी भी है और साथ ही साथ ये लोग दो लोग हैं। कुछ देर आगे चलने के बाद नॉयर और एमा के सामने एक गेट आ जाता है। ये लोग उस गेट को खोलते हैं और अंदर चले जाते हैं, पर जैसे ये लोग अंदर घुसते हैं उस गेट का दरवाजा अपने आप ही लॉक हो जाता है। नॉयर काफी कोशिश करता है गेट को खोलने की, पर वो खुलता नहीं है। कुछ देर बाद यहाँ पे कुछ गॉब्लिन्स आ जाते हैं जो कि इन दोनों को चारों ओर से घेर लेते हैं और इन दोनों को अपने अपने वेपन्स नीचे गिराने के लिए कहते हैं ताकि वो इनके ऊपर हमला ना कर पाए। इस वजह से इन दोनों को ऐसे ही करना पड़ता है और ये दोनों अपनी जितनी भी वेपन्स है वो नीचे गिरा देते हैं। ये लोग फिर कहते हैं कि हमें कुछ खाने के लिए दो, हमने काफी सालों से कुछ खाया नहीं है। नॉयर फिर अपने डायमेंशन पॉकेट से इन्हें कुछ खाने के लिए देता है। ये लोग काफी अच्छे से इसे खा रहे होते हैं। कुछ देर बाद ये लोग एमा को कुछ करने के लिए कहते हैं ताकि ये लोग एंटरटेन हो सके। वो उसे सुअर की तरह बर्ताव करने के लिए कहते हैं और एमा ऐसी ही करती है नॉयर के कहने पे। कुछ देर बाद गॉब्लिन नॉयर से और खाने के लिए मांगते हैं, साथ ही साथ वो इन दोनों की बेइज्जती भी कर रहे होते हैं। इस वजह से एमा को काफी गुस्सा आ रहा होता है, पर नॉयर कहता है कि हमें यहाँ पे धीरज रखना पड़ेगा। नॉयर फिर डायमेंशन पॉकेट से इनके लिए और कुकीज निकाल लेता है और इन्हें खाने के लिए दे देता है, पर ये गॉब्लिन जैसे ही उन कुकीज को खाते हैं इन्हें उल्टी हो जाती है और ये लोग वहीं पे बेहोश हो जाते हैं। जिसके बाद ये लोग फिफ्टींथ फ्लोर पे आ जाते हैं जहाँ पे इनके सामने एक और गेट आता है। ये लोग जैसे उस गेट को खोलते हैं नॉयर देखता है उसके सामने ओलिविया खड़ी होती है। उसे कुछ समझ नहीं आता आखिरकार फिफ्टींथ फ्लोर में ओलिविया क्या कर रही है। और नॉयर जब ध्यान से देखता है तो ये बेहोश होती है, जिसके बाद नॉयर यहाँ पे पीकिंग आई का यूज करता है और उसे पता चलता है कि ये वाली ओलिविया तो नकली है, ये इसकी मास्टर की क्लोन है। नॉयर को कुछ समझ नहीं आता कि आखिरकार इस डैनजुंग ने इसकी मास्टर की कॉपी क्यों बना रखी है। तभी इसकी नजर एक बड़े से पत्थर पे जाती है जहाँ पे लिखा होता है कि ओलिविया को बिना मारे उसे उसके चेन से आजाद करना है। तो यहाँ पे एमा अपनी विंड स्ट्राइक का यूज करके ओलिविया की क्लोन के सारे चेन को काट देती है और वो यहाँ पे नीचे गिर जाती है। कुछ ही देर बाद ओलिविया की क्लोन को होश आ जाता है जो कि कहती है क्या तुमने ही मुझे आजाद कराया है। इसके पास ओलिविया की कोई भी मेमोरी नहीं होती। वो नॉयर का हाथ पकड़ के उसका शुक्रिया करने लग जाती है, पर नॉयर कहता है कि तुम ओलिविया नहीं हो, तुम तो डेथ चेन हो जिसे मार के मुझे मेरे मास्टर को आजाद करवाना पड़ेगा। तो ओलिविया की क्लोन कहती है कि लगता है तुम्हें सब कुछ जल्दी पता चल गया, तुम काफी ज्यादा स्मार्ट हो। ओलिविया की क्लोन फिर कहते हैं कि तुम कितनी भी कोशिश कर लो तुम मेरे लेवल के नहीं हो और मुझे कभी भी नहीं हरा सकते। ओलिविया की क्लोन फिर अपनी ताकत का यूज करके इनके ऊपर हमला कर देती है, जिस वजह से एमा को भी बहुत बुरी चोट आती है और वो एक दीवार से जाके टकरा जाती है। नॉयर फिर एमा को किसी तरह संभालता है और कहता है कि इससे जीतना हमारे लिए अभी नामुमकिन के बराबर है। इस वजह से नॉयर यहाँ पे लिफ्ट का यूज करके सेकंड फ्लोर पे आ जाता है जहाँ पे ओरिजिनल ओलिविया है। ओलिविया कहती तुम अचानक से यहाँ पे क्यों आ गए, मैं डर गई थी। एमा जैसी ओलिविया को देखती है उसे लगता है ये ओलिविया की क्लोन है, पर नॉयर से समझाता है कि असल में ये इसकी रियल मास्टर है। इस वजह से एमा को घबराने की कोई जरूरत नहीं है। नॉयर फिर ओलिविया को सारी बातें बताता है कि कैसे वो लोग फिफ्टींथ फ्लोर तक पहुंचे और उसकी क्लोन ने कैसे उनके ऊपर हमला कर दिया।
ओलिविया कहती है, लगता है वो काफी ज्यादा ताकतवर है, इस वजह से मुझे नहीं लगता कभी भी तुम उसे हरा पाओगे। नॉयर कहता है कि मैं चाहता हूँ कि मैं उससे लड़ूं और आपको आजाद करूँ, तो क्या आप मुझे बता सकती है कि आपकी कमजोरी क्या है ताकि मैं उस क्लोन को हरा सकूँ और आपको आजाद कर सकूँ। पर ओलिविया से बताती है कि इतने साल से यहाँ पे फंसने के बाद ये सारी चीजें भूल चुकी है कि इसकी कमजोरी क्या थी। पर नॉयर के टाउन में एक बार ये किसी से लड़ी थी, वो इसे याद है, शायद से इसे वहां पे कुछ मिल सके। नॉयर फिर एमा के साथ टाउन में वापस आ जाता है, जहाँ पे घर आने के बाद वो देखता है कि जो लोला है वो अपनी फोटो को नॉयर के शॉप के यहाँ पे लगा रही होती है। जब ये लोग नॉयर को देखते हैं तो ये लोग काफी खुश हो जाते हैं और उसके चिपक जाते हैं और ये इसका सैंडविच बना देते हैं और इसे काफी ज्यादा हेल्प भी मिलते हैं इसे। हमें फिर अगले दिन दिखाया जाता है जहाँ नॉयर लाइब्रेरी में होता है और वो ओलिविया के बारे में पता लगा रहा होता है। उसे पता चलता है कि जब ओलिविया यहाँ पे थी करीब 200 साल पहले, वो क्लियरली लिटरोलिन नाम के एक मॉन्स्टर से लड़ी थी जो कि सैक्रिफाइस स्किल यूज किया करती थी और वो काफी ज्यादा ताकतवर थी। और इसी वजह से नॉयर दस हजार एल पी दे के उस स्किल को सीख लेता है। उसे लगता है वो स्किल का यूज करके ओलिविया के क्लोन को हरा देगा और वो ऐसा ही करता है। वो अपनी सारी एलपी इसमें दे देता है। इसके पास अब तीन हज़ार सात सौ एलपी बची होती है। पर ये जैसे ही ब्रिज पार कर रहा होता है ये देखता है कि ओलिविया की क्लोन इसके सामने होती है और वो इसे ही ढूंढ रही होती है। पर इसे ढूंढते ढूंढते वो भूल चुकी होती है कि आखिरकार वो नॉयर से किस लिए मिलना चाहती थी। नॉयर कहता आखिरकार ये चीज तुम कैसे भूल सकती हो। ये कहती कि हाँ मुझे याद आ गया, मैं चाहती हूँ तुम अपने मास्टर से अब मिलना बंद कर दो क्योंकि अब उसे मैं मारने वाली हूँ। तो नॉयर कहते कि ऐसा मैं कभी भी नहीं होने दूंगा और नॉयर यहाँ पे सैक्रिफाइस स्किल का यूज करके इसके ऊपर हमला कर देता है। पर ये स्किल इसके किसी भी काम नहीं आती है और ओलिविया की क्लोन इसके ऊपर हमला कर देती है। तभी ये देखता है जो ओलिविया की क्लोन है वो उसके सारे क्रिएटिव से लेकर एडिटर स्किल भी यूज कर सकती है और साथ ही साथ ओलिविया का एक्सपीरियंस भी इसके साथ होता है। इसका मतलब नॉयर कितनी भी कोशिश कर ले वो इससे जीत नहीं सकता। यहाँ से जो कहानी वो भी कंटिन्यू जाती है गाइस, अगला एपिसोड जल्दी आने वाला है क्योंकि वो लास्ट एपिसोड होगा यानी कि ट्वेल्थ एपिसोड, तो उसे देखना बिल्कुल भी मत भूलना। आखिर में जाते हुए क्या ही कहूंगा, thanks for watching, next video में मिलते हैं और एक अलग एनिमीज के साथ मिलते हैं। एंड यार मुझे पता है एक और एनिमी है जिसे मैंने डिसकंटिन्यू कर दिया है, पर जल्दी उसके एपिसोड लाने वाला हूँ। आखिर में क्या ही कहूँ जाते हुए thanks for watching, next video में मिलते हैं।